Good morning all of you, मैं डॉक्टर सुरजीत आपका आपके Learno पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। बच्चों आइए क्लास नंबर 9th की बात करते हैं। अभी तक 8 लेक्चर आ चुके हैं जो यूट्यूब पे सबके लिए अवेलेबल है, आप उसे जरूर देखें। और जो बच्चे फुल लेंथ टेस्ट करना चाहते हैं, आज से उस वह शुरू हो रहा है। 10 टेस्ट होगा जिसमें आज से प्रत्येक डे आपको ट्वेंटी फर्स्ट आज इवनिंग में 8 बजे और नेक्स्ट डे ऐसे करके 30 तारीख तक आपको टेस्ट मिलते रहेंगे। 10 टेस्ट होंगे जिसकी फीस बहुत कम, सिर्फ नॉमिनल 199, एक सौ निन्यानवे रुपये रखे हैं, जिसके Paytm आप करके या PhonePe Googlepay करके आप मुझे व्हाट्सएप करें, आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। जो बच्चे जुड़ना चाहते हैं जुड़ सकते हैं। इसका लिंक कैसे ज्वाइन करना है आपको इसकी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, चलिए इस क्लास को शुरू करते हैं। देखिए छत्तीसगढ़ की जनजातीय कलाएं, ठीक है, पहला पॉइंट हो जाएगा यहाँ पर हमारा। जनजातीय कलाएं पढ़ने से पहले आप लोग ये समझ लिए बेसिक कुछ बातें। नृत्य क्या होता है? देखिए नृत्य एक संजीव कला है, लाइव आर्ट है, ठीक है, जीवन जीने की कला कह सकते हैं आप, ठीक है। और संगीत में क्या होता है, श्रव्य प्रक्रिया इंपॉर्टेंट होती है। श्रव्य मतलब होता है श्रवण करना, ठीक है, किसी चीज को सुनना। मतलब यदि हम बहरे व्यक्ति को संगीत सुनाएं तो उससे संगीत का मजा पता नहीं चल पाएगा, ठीक है। आप ऐसे समझ लीजिए, बिना कानों के आप संगीत का आनंद नहीं ले सकते हैं, यह संगीत की विशेषता है। किंतु नृत्य होता है, नृत्य के जो प्रमुख प्रक्रिया होता है, दृश्य होता है, विजुअल होता है, ठीक है। आप जिन जिनके आंखें नहीं हैं, आ, मतलब ठीक है, वैसे व्यक्ति नृत्य का आनंद नहीं उठा सकते, नहीं उसका वो जो रस है उस लेवल तक डीपली जाकर समझ नहीं सकते हैं, ठीक है। तो आप ये समझ, समझ सकते हैं कि नृत्य आपका लाइव आर्ट है, आपका दृश्य है, ठीक है, लाइव प्लस दृश्य है। आप आंखों से देखेंगे, आंखों से इसका जो है रस का आप, आप आत्मसात कर सकते हैं। से, सेम ही होगा आपका संगीत में, आप कानों के द्वारा, श्रवण के द्वारा आंखें बंद करके भी आप संगीत का आनंद ले सकते हैं। किंतु आप नृत्य, नृत्य का आंखों, आंखें बंद करके श्रवण नहीं कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आप भारत एक देखिए प्राचीन संस्कृति सभ्यता है, सबको बातें बताएं, ठीक है। भारत की जो नृत्य कला है यह काफी प्राचीन है, शिव पुराण में और अन्य कई सारे पुराण, हरिवंश पुराण में, ठीक है। इसमें देखने क्या मिलता है, शिव तांडव, पार्वती माँ का लास्य नृत्य, ये सब आपको पता ही होगा। और हरिवंश पुराण में देख लेंगे तो उर्वशी, हेमा, रंभा, मेनका, स्वर की जो देव नृत्यंगनाएं हैं उनका भी कहीं ना कहीं विवरण हमें देखने को मिलता है। हम लोग रामायण, महाभारत, सभी कोई धर्म को हमारे इंडिया में, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, क्रिश्चियन, ईसाई, सिख, पारसी, सभी लोग कभी ना कभी इस नृत्यों से पाला पड़ा है। कभी टीवी में आ रहा, कभी यूट्यूब पे आ रहा, तो सभी चीज़ों को जानते हैं, काफ़ी कॉमन सी बातें हैं। तो नृत्य और संगीत का मतलब ये हो गया, ठीक है।
अब कुछ बात कर लेते हैं और इम्पोर्टेंट, ठीक है। देखिए, नृत्य शरीर के अंग संचालन द्वारा, नृत्य संगीत शरीर के अंग संचालन द्वारा, नृत्य हमारे बॉडी को मूवमेंट्स के द्वारा, ठीक है, मन के भावों, आपके जो आ, मन है, ठीक है, इंटरनल आपकी फीलिंग्स है, उसे जो है परफॉर्म करने का, परफॉर्मेंस करने के एक आर्ट है, ठीक है। आप अपने इंटरनल फीलिंग्स को दूसरे से कैसे बयां कर सकते हैं, यही नृत्य है, ठीक है। नृत्य इज नथिंग, नृत्य आपका dance is just your internal feelings performance to the other persons, ठीक है। आपका जो इंटरनल फीलिंग है उससे आप कैसे परफॉर्मेंस करते हैं दूसरे के सामने, यह एक नृत्य का पार्ट है, ठीक है, यही नृत्य है। अब नृत्य के जो पांच तत्व होते हैं, क्योंकि आपके जो बॉडी है, आपके शरीर है, उसे मूवमेंट करने के कुछ आपके पॉइंट चीज़ें हैं, पॉइंट्स हैं शरीर के, हमारे पार्ट्स हैं, आप उसी को तो मूवमेंट कर सकते हैं। आपके हाथ, नाक, कान, गला, मुंह, पेट, ठीक है, कमर, ठीक है, हाथ, भाव भंगिमाएं, ठीक है, ओठ, आंखों के आपकी कैसे मुद्रा क्या रहेगी, ये सब चीज़ें आपका अभिव्यक्त करने के माध्यम है, ठीक है। तो इसे बोलेंगे मुद्रा, ठीक है। जैसे शिव तांडव, इसमें क्या आपकी मुद्रा रहेगी, हाथ किस ग्रीवा पे कहाँ से होगा, गर्दन पे होगा, है ना, आपका त्रिभंग कैसा होगा, तो ये मुद्रा क्या होगी, ये इंपॉर्टेंट है, नृत्य का एक तत्व है। रूप सौंदर्य, तो नृत्य में आप देखेंगे जैसे कि नृत्य में देखें कथकली, ठीक है, कुचिपुड़ी, ठीक है, भारतनाट्यम, मोहिनीअट्टम, ठीक है, कथक, तो इन सब का जो डांस परफॉर्मेंस है, आप इनकी मुद्राएं तो डिफरेंस होती हैं और इनका रूप सौंदर्य, जैसे कथकली है, आप उनके रूप से ही देख सकते हैं कि भाव भंगिमा उनकी कैसी है, बड़ा सा मेकअप होता है और बिल्कुल, तो उससे पता चल जाता है इनके सौंदर्य, रूप सौंदर्य, रूप सौंदर्य इंपॉर्टेंट है, इसलिए कुचिपुड़ी, मोहिनीअट्टम, ठीक है, भारतनाट्यम, इन सब का अपना अलग अलग रूप सौंदर्य है, ठीक है। भाव, भाव होता है आपका बिना बोले हम चीजों को प्रकट कर पाते हैं, ठीक है, इसे ही भाव बोलते हैं। आप किसी चीज के एक्सप्रेस कैसे पास कर पाते हैं, दैट्स कॉल्ड भाव इन हिंदी, ठीक है, एक्सप्रेशन को ही भाव बोलते हैं, ठीक है। ताल एवं लय, ताल होती चाहिए, जिससे कुचिपुड़ी है तो थाली के जो आप कभी देखे हो कुचिपुड़ी, या गूगल करके आप लोग देख लीजिएगा, कुचिपुड़ी एक प्लेट होती है, ठीक है, बारीक, उसकी बारियां काफ़ी नुकीली होती हैं, पैर पे लग भी सकती हैं, पर जो इसके नर्तक होते हैं वह इतने पर प्रांगीण होते हैं, इसमें प्रवीण होते हैं, और प्रवीणता इतनी अधिक होती है कि उन्हें चोट तो नहीं लगती, पर उस पर उस धारी पे वो नृत्य कर पाते हैं, डांस कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि ताल और लय इतनी तारतम्यता से करते हैं, इतने अच्छे से परफॉर्मेंस करते हैं कि उन्हें चोट नहीं लगती। और एक जो हमारे दर्शक होते हैं, व्यूअर्स होते हैं, ऑडियंस होती है, वो उसमें बंद के रह जाते हैं उनकी कला को, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अभिनय। आप सब कुछ सीख लीजिए, ठीक है, आपको मुद्रा भी करना आ गया, आपका अच्छा सा मेकअप कर दिया गया, रूप सौंदर्य, भाव भी आपको पता हो, ताल व लय भी पता हो, यदि आप पब्लिकली परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे हैं तो आपकी चीज़ें व्यर्थ हो जाएँगी। तो इसीलिए अभिनय परफॉर्मेंस सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है। जिस प्रकार कोई स्कॉलर बहुत अच्छा हो, बहुत हाईली जो है, आप में से सभी लोग बहुत अच्छे हो सकते हैं, बट परीक्षा में जब जो बच्चा परीक्षा में परफॉर्मेंस कर पाएगा वो सेलेक्ट हो जाएगा। जो तीन वो दो से तीन घंटे का जो आपका परीक्षा का समय होता है, उसमें आप कितना ज़्यादा आपको परफॉर्मेंस कर पा रहे हैं, उस वही आपका भविष्य निर्धारण करता है। तो अभिनय अभिनय भी आपके नृत्य का एक सबसे महत्वपूर्ण, मेरे हिसाब से तो सबसे महत्वपूर्ण है आपका अभिनय, ठीक है। आप किसी चीज़ को परफॉर्मेंस कैसे करते हैं, अभिनय। तो यह थी नृत्य और संगीत में डिफरेंस मैंने बताया, नृत्य का इंपॉर्टेंस बताया, हिस्ट्री थोड़ा सा बता दिया, और नृत्य के पांच तत्व थे उन्हें मैंने बता दिया, ठीक है। अब बात करते हैं छत्तीसगढ़ की जनजातीय कलाएं। अब आइए छत्तीसगढ़ की बात कर लेते हैं, ठीक है। देखिए जो छत्तीसगढ़ है, छत्तीसगढ़ स्टेट लोक नृत्यों का घर कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर बहुत तरीके के नृत्य हैं, ठीक है। क्योंकि जनजातीय क्षेत्र है तो जनजातीय क्षेत्रों में हर ट्राइब्स का अपना एक नृत्य विधा अलग है, उनका डांस अलग है, उनकी संगीत भी इवन अलग होती है, क्योंकि बोलियां छोटी-छोटी हैं और हर ग्रुप का एक अलग बोली है, नृत्य है उनका। तो हम उसे आएंगे आने आगे देखते देखेंगे वीडियो में। और तो आप यहाँ समझ लीजिए, लोग छत्तीसगढ़ जो है लोक नृत्यों का घर रहा है, ठीक है। यहाँ की आदिम जनजातियां जो यहाँ पर लिखा नहीं है, ये सब आप श्रवण करें, सुनते रहें, लाइव क्लास होती है तो इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ की जो आदिम जनजातियां हैं नृत्य की दीवानी है, क्योंकि वहाँ पर कोई भी काम होता, शादी ब्याह, इवन कहीं कहीं तो डेथ पे भी नृत्य करने की परंपरा है, ठीक है। तीज त्योहार, बच्चे के जन्म पे, मेला उत्सव, कोई भी फेस्टिवल हो गया, इवन फसलों के कटाई बुनाई पे ये सब जो है नृत्य करते हैं, ठीक है। तो ये सब आप समझ जाइए कि वहाँ पर एक नृत्य की काफ़ी लंबी परंपरा चली आ रही छत्तीसगढ़ में, ठीक है। अब इसमें बात करेंगे जनजातीय कलाएं। तो जनजातीय कलाओं के टू टाइप्स होते हैं, प्रदर्शन कला का प्रदर्शनकारी कलाएं और रूपांकर कलाएं, ठीक है। आर्ट्स, प्रदर्शनकारी कलाओं में नृत्य, नाटक आदि मुकर कलाओं के अंतर्गत वे सभी कलाएँ आती हैं जिनके द्वारा जनजाति लोग अपने कला भाव के रूप को आकार देते हैं, ठीक है। इनमें मिट्टी शिल्प, ठीक है, काष्ठ शिल्प, लोह, लोहा कोना, लोहा शिल्प, पत्ता शिल्प, बांस शिल्प, कंधी शिल्प, धातु कला, गढ़वा शिल्प, प्रस्तर शिल्प इत्यादि सम्मिलित हैं। आप लोग कहेंगे सर ये क्या बता रहे हैं। देखो बच्चों, जो कोई भी आप एक इंडस्ट्री ले लीजिए, कोई भी एक इंडस्ट्री ऐसी नहीं होती है जो इंडिविजुअल हो, इंडिविजुअल हो, उसके साथ साथ सब इंडस्ट्रीज होती हैं, क्योंकि कोई रॉ मटेरियल दे रहा है, कोई सप्लाई चेन जुड़ी हुई है, ठीक है, मैन पावर है, स्किल है, और आपके कहीं ना कहीं जो कैपिटल्स लगी हुई, पूंजी, मशीन लगी हुई, मशीनरीज है, तो एक इंडस्ट्री खड़ी करने में कई सारी चीज़। एक आप सिंपल से पेन ले लीजिए, पेन होती है तो उसमें प्लास्टिक इंडस्ट्री आ गई, प्लास्टिक का जो बनाने वाले मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां होंगी, ठीक है, वो उनका काम हो जाएगा। इन इंक कहीं अलग से बन के आ सकती है, या फिर कंपनी बना रही हो, और एक जगह हो सकता है दोनों को असेंबली किया जा रहा हो, उसका कप कहीं और बन रहा हो, ये सब चीज़ें, ठीक है, उसका निप, जो निप होता है पॉइंट्स, और कहीं और बन के आ रहा हो, स्टील का हो सकता है वो, ठीक है। तो ऐसे में एक चीज़ को बनने में कई सारी चीज़ों का योगदान होता है। तो नृत्य में भी मैंने बताया ना, कच्चू कुचिपुड़ी में आपको पीतल की थाली चाहिए होता है, तो पीतल कहीं और से बन के, तो पीतल जो शिल्प होता है वो अलग हो जाता है, वो भी एक आर्ट ही है, ठीक है। तो ऐसे ही काष्ठ शिल्प होता है ना, कटघोड़वा नृत्य होता है, मतलब काठे की घोड़ी को नृत्य साथ नृत्य करना, ठीक है। प्रस्तर नृत्य, पत्थर के साथ ये सब चीज़ें प्रयोग करना उसमें नृत्य में अपने, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं छत्तीसगढ़ के लोक नृत्य, ठीक है। छत्तीसगढ़ का सबसे प्रमुख जो लोक नृत्य है वह है सुआ नृत्य, ठीक है। यह कई बार पूछा जाता है, ठीक है। छत्तीसगढ़ में देखिए मूलतः यह महिलाओं और किशोरियों के द्वारा किया जाता था, ठीक है, ठीक है। और छत्तीसगढ़ जनजातीय जीवन में सुआ नृत्य की लोकप्रियता सबसे अधिक है, इसलिए ये परीक्षा में भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये सभी जाति, ठीक है, सभी जाति वर्ग की स्त्रियां इसमें हिस्सा लेती हैं। और दीपावली के कुछ दिन पूर्व ही सुआ नृत्य शुरू होता है, ठीक है। जब ये वीडियो आप लोग देख रहे हैं उस समय सुआ नृत्य का दौर चल रहा था, वहां पर आजकल छत्तीसगढ़ में बहुत कॉमन हो गया होगा, ठीक है। दीपावली के रात्र में शिव।
गौरा विवाह, गौरी माता को, ठीक है, मतलब पार्वती माता का विवाह के आयोजन से समापन होता है, ठीक है। और इस कारण सुआ नृत्य को गौरा नृत्य भी कहते हैं। इसका दूसरा नाम है गौरा नृत्य, ठीक है। महिलाएँ अपने अपने गाँव से टोली बनाकर समीप के गाँव में भ्रमण करती हैं और प्रत्येक घर के सामने गोलाकार झुंड बनाकर ताली की थाप पर नृत्य करते हुए गीत गाती हैं। घेरे के बीच में एक युवती सिर पर लाल कपड़ा डोंगे टोकनी लियो होती है। अब टोकनी में धान भरकर उसमें मिट्टी के बने दो तोते सजा कर रख दिए जाते हैं और ये तोते शिव और गौरी, ठीक है, शिव और पार्वती, गौरा बोलते हैं हमारे छत्तीसगढ़ में, उनका प्रतीक होते हैं, ठीक है। शिवा जो सुआ नृत्य होता है उसे करते समय टोकनी में जो रखे गए, टोकनी में बीच में रख दिया जाता है जो तोते होते हैं, ठीक है, पैरेट्स, और लाल पड़ा हटाकर तोते खुले कर दिए जाते हैं। फिर महिलाएँ सामूहिक स्वर में सुआ गीतकारी गीत गाते हैं। सुआ गीत भी होता है, तो जब हम आगे संगीत में बात करेंगे तो उसमें बात कर लेंगे, ठीक है। वृत्ताकार झुक झुक कर ताली बजाते हुए नाचती हैं, नृत्य करती है, ठीक है। कभी कभार सुआ नृत्य में प्रश्न उत्तर शैली भी अपनाई जाती है, ठीक है। कोई शिव के तरफ से प्रश्न करता, प्रश्न करता है बाराती के साइड से और कोई घराती के टाइप से करता है। मैं पढ़ करके नई चीज़ें करता हूँ, बट यहाँ पर चीज़ें टू द स्टेप ही आनी होती हैं, ठीक है। तो भटकाव ना हो इसलिए मुझे देखना इंपॉर्टेंट हो जाता है। जहाँ एक्सप्लेनेशन की जरूरत पड़ रही है मैं एक्सप्लेन करते जा रहा हूँ, बट समय कम है इसलिए आपको पीडीएफ दिया जा रहा है। लाइव क्लासेस के बहुत सारे रीजन है, ज्वाइन बटन बहुत कम लोगों ने लिया इसलिए लाइव क्लास नहीं हो पा रही है, ठीक है। सुआ संगीत में किशोरियां अपने प्रेमी को सुआ के माध्यम से संदेश भेजती हैं, ठीक है। तो ये भी एक फैक्टर आ जाता है, ठीक है। धान कटाई के बाद सुआ नृत्य उत्तरी और मध्य छत्तीसगढ़ में अत्यधिक उमंग उल्लास के साथ किया जाता है। सुआ नृत्य में जितनी नृत्य की केंद्रीयता होती है उतनी ही सुआ संगीत भी महत्वपूर्ण होता है, ठीक है। जितना नृत्य का इंपॉर्टेंस है उतना ही इसमें सुआ संगीत का भी इंपॉर्टेंस होता है। सुआ गीत की पारंपरिक लोक धुन अत्यंत मधुर और प्रभावकारी होती है। सुआ गीत नारी जीवन के समस्त सुख दुख और प्रेम धान करुणा के गीत हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद एक अन्य आपकी यहाँ पर नृत्य कला की बात करेंगे तो यह नृत्य कला है चंदेनी, ठीक है। लोरिक चंदा के नाम से विख्यात चंदैनी छत्तीसगढ़ की दो शैलियों में पाया जाता है, ठीक है।
एक लोक कथा के रूप में तथा दूसरा गीत नृत्य के रूप में, ठीक है। और इसमें क्या होता है, देखिए, पुरुष पात्र विशेष वेशभूषा में एक नृत्य के साथ चंदेनी कथा प्रस्तुत करता है। अब चंदेनी कथा क्या है, इसके लिए अलग से लेक्चर बना सकता हूँ कभी, बट अभी यहाँ इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आप याद कर लीजिए। चंदेनी कथा प्रस्तुत करता है, नृत्य गीत रात भर चलता है, ठीक है। बीच बीच में विदूषक जलती मसा मसाल से करतब दिखाता है। चंदेनी नृत्य में टिमकी, ठीक है, टिमकी ढोलक आदि की संगत परंपरागत है, मतलब ट्रेडिशनल है। लोरिक मूलतः प्रेम गाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट नृत्य है। लोरिक इतना इंपॉर्टेंट नहीं था, आप इसे देखिए। राउत, राउत बहुत इंपॉर्टेंट है। राउत नाच जो है, नृत्य है, राउत नृत्य, यह राउत समुदाय द्वारा किया जाता है, ठीक है। एक वहाँ का जनजाति है राउत। यह दीपावली के अवसर पर किया जाता है और एक ट्रेडिशनल नृत्य है, ठीक है, ट्रेडिशनल डांस है। इस नृत्य में लोग विशेष वेशभूषा पहनकर हाथ में सजी हुई लकड़ी लेकर टोली में गीत एक समूह बना लेते हैं, पाँच छह सात लोगों का, और नाचते हुए गांव में घूमते रहते हैं, ठीक है। गांव में प्रत्येक घर के मालिक को आशीर्वाद देते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या क्या जो इंस्ट्रूमेंट होता है वो देख लीजिए। टिमकी, ढोलक, सिंग बाजा आदि इस नृत्य के प्रमुख वाद्य यंत्र हैं, ठीक है। नृत्य के पहले दोहरे दोहे गाए जाते हैं। नृत्य के पहले क्या होता है, दोहा गाया जाता है, वो कोई भी दोहा हो सकता है, ठीक है। दोहे श्रृंगार, प्रेम, हास्य और पौराणिक, जो हमारे महानायक होते हैं पौराणिक, जैसे राम, शिव, ठीक है, महाराणा प्रताप और आदिवासी जो योद्धा हुए हैं उनके बारे में पौराणिक संदर्भों को लिए हुए होते हैं, ठीक है। दोहे गाया जाता है, उसके बाद नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट बात कर लेंगे, नेक्स्ट डांस परफॉर्मेंस की, पंथी नाच, ठीक है। पंथी साइड में मैं बता देता हूं। देखिए, सरगुजा की घासी, सॉरी, ये सतनामी जनजाति द्वारा माना जाता है, मैं माइंड है ना। यह पंथी नाच जो है सतनामी, सतनामी जाति द्वारा गुरु घासीदास का जो है यहाँ पर जन्म दिवस पर मनाया जाता है, जो माघ माह, जो माघ माह की पूर्णिमा को किया जाता है, ठीक है। माघ माह की पूर्णिमा को किया जाता है। और इसमें इतना इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा था, तो यही इंपॉर्टेंट है, तीन चार चीजें। सतनामी जनजाति द्वारा किया जाता है और गुरु घासीदास जो है के जन्मदिन के अवसर पर किया जाता है। और माघ माह, मैं लिख देता हूं यहाँ पर दिख नहीं रहा है, माघ माह की पूर्णिमा की पूर्णिमा पूर्णिमा, ठीक है, माघ माह की पूर्णिमा को यह नृत्य किया जाता है। और चलिए, अब ये देश विदेश में फैल रहा तो इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, तो इसलिए आप बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं बता रहे हैं। कर्मा नृत्य की बात कर लेंगे तो कर्मा नृत्य इसमें भी मैं शॉर्ट में बता देता हूँ। देखिए, यह छत्तीसगढ़ की जो जनजातियां हैं, गोंड और बैगा, ठीक है, गोंड और बैगा द्वारा मेनली ये किया जाता है। साथ में उरव, कमार, कंवर, पांडो, बिंझवार, बिरहोर द्वारा भी किया जाता है, बट मेनली ये गोंड और बैगा जनजाति के द्वारा किया जाता है, ठीक है। और इसका जो आयोजन होता है वह कब कब होता है, जैसे जब नई फसल आने वाली होती है, ठीक है, तथा वर्षा ऋतु जब हमारी बरसात प्रारंभ होती है, मानसूनी मानसून हम इंडिया में आता है, उस समय भी यह नृत्य किया जाता है, ठीक है। कर्मा नृत्य जो है और गीत मस्ती, सजीवता और सरसता एवं संगीत का अद्वितीय मिश्रण है, ठीक है। अब इसके थोड़ा सा इंस्ट्रूमेंट की बात कर लेते हैं। कर्मा नृत्य कर्म देवता को प्रसन्न करने के लिए किया जाता है, आप ये भी याद रख सकते हैं। कर्मा नृत्य में आदिवासियों के प्रेम श्रृंगार के साथ साथ प्रत्येक गतिविधि की समसामयिक समग्र अभिव्यक्ति देखी जा सकती है। कर्मा मूलतः मुंडा और उरांव जनजाति की आदि नहीं, इसका नहीं है ना, ये कर्मा जो है मूलतः मुंडा और उरांव जनजाति का आदिम नृत्य है, किंतु मुख्यतः यह किया किसके द्वारा जाता है, ज्यादा प्रसिद्ध है, यह है गोंड और बैगा में, ठीक है। सबसे पहले शुरू हुआ था मुंडा और उरांव में, उसके बाद यह सबसे ज्यादा फेमस हो गया कर्मा गोंड और बैगा में, ठीक है। कंफ्यूज ना हो, दोबारा रिपीट करता हूं। ओरिजिन जो है मुंडा और उरांव जनजाति में होता है इस नृत्य का, कर्मा का, किंतु इस समय वर्तमान में सबसे प्रसिद्ध है गोंड और बैगा जनजाति में, ठीक है। कर्मा का विस्तार बस्तर, दंतेवाड़ा, कांकेर, नारायणपुर, बीजापुर जिलों को छोड़कर राज्य के सभी जिलों तक है, ठीक है। कुछ जिले हैं जहां पर यह नहीं होता। कर्मा कहीं पुरुष के द्वारा और कहीं स्त्री द्वारा समान भागीदारी का नृत्य है। जनजातियों के साथ साथ अन्य जातियों के लोग भी इस नृत्य को करते हैं, जैसे देवार, ढीमर, कुर्मी, ठीक है, इनके द्वारा भी कर्मा नृत्य किया जाता है। और कर्मा नृत्य का जो केंद्रीय जो है सेंट्रल इंस्ट्रूमेंट है, मेन इंस्ट्रूमेंट है, not a central, main instrument is Mandar, ठीक है। कर्मा का केंद्रीय वाद्य जो यंत्र है वह है मंदार। और एक टाइप्स और है जो इस नृत्य को करती है, वो भी आप लोग जान लें, बिंझवार जनजाति, ठीक है, कर्मा नृत्य करते हैं, ठीक है।
मैंने बता दिया, कर्मा लोग करते हैं इसे। प्रायः विजयदशमी से प्रारंभ होकर अगली वर्षा ऋतु तक चलता है, ठीक है। अब देखते हैं, इसे खेतिहर संस्कृति के जीवन चक्र का हिस्सा कहा जा सकता है। इस नृत्य में प्रायः एक क्वेश्चन आता है, इसलिए आप लोग ध्यान रख लीजिए, आठ पुरुष और आठ आठ स्त्रियां, eight males and eight female भाग लेती हैं, ठीक है। युवक और युवतियां गोलार्ध बनाकर आमने सामने खड़े हो जाते हैं और एक दल गीत की कड़ी उठाता है जबकि दूसरा दल उसे दोहराता है। कड़ी होता है जैसे कि कोई भी गाना ले लीजिए, गा रहा हूँ इस महफिल में, तो कोई एक गाया फिर अगली कड़ी दूसरा गाएगा, गा रहा हूँ इस महफिल में एक गया और कोई उसका नेक्स्ट स्टेप आगे गा दिया, ठीक है। नृत्य में युवक और युवतियां आगे पीछे चलने में एक दूसरे के अंगूठों को आने की कोशिश करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे सैला नृत्य। सैला नृत्य भी जनजातियों द्वारा किया जाता है, ठीक है। सैला का अर्थ होता है सैल या डंडा, ठीक है। और यह नृत्य भाईचारे और प्रेम का प्रतीक होता है, ठीक है। और इसका भी प्रारंभ दशहरे के समय ही होता है और संपूर्ण शरद ऋतु की रातों तक चलता रहता है, ठीक है। और यह नृत्य जो है फसल कटने के बाद छत्तीसगढ़ के अधिकांश भागों में देखने को मिलता है। सैला नृत्य का एक अन्य नाम है डंडा नाच, ठीक है। सैला नृत्य का अन्य नाम है एक डंडा नाच, ठीक है। और यह मूलतः पुरुषों द्वारा किया जाता है, ठीक है। इसमें नर्तक शादी वेशभूषा में हाथों में डंडा लेकर एवं पैरों में घुंघरू बांधकर गोल घेरा बनाकर नृत्य करते हैं और इस अवसर पर दोहे भी बोले जाते हैं, ठीक है। दोहा बोलते हैं साथ साथ में, पौराणिक दोहे, ठीक है। सैला नृत्य की परिणति सर्प नृत्य के रूप में होती है, जिसका लास्ट स्टेज होता है वह सर्प नृत्य के रूप में होता है, ठीक है। नागिन डांस, नागिन डांस, ठीक है। मंदार इस नृत्य का मुख्य वाद्य यंत्र है, इसका भी मंदार मुख्य जो है वाद्य यंत्र इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। इस नृत्य का एक और नाम है सेलारीना, ठीक है। आप ये भी नाम रखें, इसका पुराना नाम था सेलारीना, ठीक है। तो आप बता, लोग कहें कि सर आपने बताया नहीं, अगर एग्जाम में आ रहा है, सेलारीना इसका अन्य नाम है, यहाँ पर देख लीजिए पुराना नाम है, ठीक है। इसके बाद बात कर लेंगे यहाँ पर पर धोनी नृत्य। यह बैगा जनजाति का, बैगा ट्राइब्स का विवाह नृत्य है। जब यहाँ पर शादियाँ होती है, मैरिज होती है, उस समय नृत्य किया जाता है। बारात की जब आती है घर पे, जैसे हम लोगों को यहाँ बारात आती है तो अपने उत्तर प्रदेश या फिर नॉर्थ इंडिया में, तो वहाँ पर क्या होता है, भगवान बारात की अगवानी की जाती है, ठीक है। उस समय खटिया, सूप, कंबल आदि से, ठीक है, आज से हाथी बनाकर नाचा जाता है। हाथी पर समधी को बैठाकर गाते हुए नाचने की परंपरा है, ठीक है। और हाथी के आगे दुल्हन होती है, हाथी के आगे दुल्हन होती है। इस नृत्य इस नृत्य का मुख्य वाद्य यंत्र कौन कौन सा, ये देख लीजिए आप, टिमकी व नगाड़ा, ठीक है, टिमकी व नगाड़ा, ठीक है, आप इसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट चलिए बात कर लेते हैं इसमें बिलमा नृत्य। बिलमा का अर्थ क्या होता है? बिलमा का अर्थ होता है धुलना मिलना, धुलना नहीं ये घुलना, ठीक है, घुलना, ठीक है, घुलना, घुलना मिलना, ठीक है, या मिलन स्थल, आपका जो मीटिंग पॉइंट्स हो सकता है, ठीक है। यह गोंड और बैगा जनजाति का एक लोकप्रिय नृत्य है, ठीक है, और यह भी दशहरे के समय किया जाता है और यह स्त्री और पुरुष दोनों के द्वारा किया जाता है, ठीक है। इसमें किसी जेंडर वाइस नहीं, वाइसनेस नहीं है, कोई भी कर सकता है, ठीक है। यह नृत्य शीत ऋतु में किया जाता है, क्योंकि आप सबको पता है इस समय शीत ऋतु में भारत में जो ये एरिया है यहाँ पर एग्रीकल्चर का कोई काम तो उतना होता नहीं है, तो जो ग्रामीण लोग होते हैं वह फुर्सत का क्षण होता है, तो अपना नृत्य और संगीत करके इंजॉयमेंट करते हैं। तो ज़्यादातर हमारे संगीत या ऐसी चीज़ें इस समय ही होती हैं, ठीक है। अगर कुछ ना आए तो आप लोग ये वहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। शीत ऋतु। एक गांव के पुरुष युवक, पुरुष और या युवक और युवतियां अलग-अलग समूह बनाकर दूसरे गांव में नृत्य करने के लिए जाते हैं, ठीक है। बिलमा में प्रायः अविवाहित लड़कियां विशेष सज धज कर सज धज कर हिस्सा लेती हैं, ठीक है, अविवाहित लड़कियां, ठीक है। बिलमा, बिलमा एक समूह का नाम होता है वहां पर, ठीक है। और ये युवतियां नृत्य करते करते अपने जीवन साथी का चुनाव भी कर लेती है, क्योंकि दूसरे गांव में जाते हैं तो वहां पर यह सब चुनाव भी कर सकते हैं अपने जीवन साथी का, ठीक है। इस प्रकार वे बिलमा के अर्थ को सार्थक बनाती है। बिलमा का अर्थ होता है प्रेमी, ठीक है। इस नृत्य का मुख्य जो यंत्र है, वाद्य यंत्र है, वाद्य यंत्र है मंदार है, ठीक है। नेक्स्ट नृत्य की बात करेंगे, फाग नृत्य। यह नृत्य किसके द्वारा किया जाता है? गोंड व बैगा, और यह होली के अवसर पर किया जाता है, ठीक है। होली के अवसर पर जब ग्रीष्म ऋतु का आगमन होने वाला होता है, ठीक है। इसमें गांव के सभी युवक युवतियां तथा प्रौढ़ आदिवासी लोग अति उल्लास के साथ हिस्सा लेते हैं। और इस सामूहिक नृत्य में एक या दो व्यक्ति ही दो व्यक्ति ही मुखौटे और हाथ में लकड़ी की चिड़िया आदि नचा नचा कर भरपूर मनोरंजन करते हैं, ठीक है। इस नृत्य में मंदार, टिमकी आदि वाद्य यंत्रों का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, थोड़ा तेज कर देते हैं, ठीक है। एक्सप्लेनेशन आपको स्टार्टिंग में दे दिए हैं तो आप चीजें समझ में आ रही होंगी आप लोगों को। थपली नृत्य यह कोरकू जनजाति का परंपरागत नृत्य है और इस नृत्य में भी दोनों लोग भाग लेते हैं, पुरुष और स्त्रियां, मेल, पुरुष और महिलाएं। और यह कोरकू चैत बैसाख में किया जाता है, ठीक है। और यह सामूहिक नृत्य है। पुरुष हाथ में पंचा और महिला अपने दोनों हाथ में चिटकोना, ठीक है, बजाते हुए नृत्य करती हैं, चिटकोना, ठीक है। इस नृत्य का मुख्य वाद्य यंत्र ढोलक और बांसुरी है, ढोलक और बांसुरी है, ठीक है। चलिए, इसमें और ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। एक चीज़ इसमें इंपॉर्टेंट है, ग्राम मलाहर खंड के मोजीलाल कोरकू इस नृत्य को प्रतिष्ठित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इनका नाम कभी कभी पूछा जाता है, सॉरी मैं ध्यान से उतर गया था, है ना। जो मल्हारगढ़ खंड खांडवा के मोजीलाल कोरकू ने इस नृत्य को प्रतिष्ठित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, इसलिए इनका नाम कभी कभार आ जाता है कि मोजीलाल कोरकू किस नृत्य से संबंधित है, तो थप थप्ती नृत्य से संबंधित है, ठीक है। और एक कोरकू जनजाति के हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे ककसार नृत्य या बस्तर के मुरिया जनजाति का लोकप्रिय नृत्य है और इस नृत्य का मूल जो नाम था जत्रा नृत्य, ठीक है। और यह धार्मिक स्तर पर मौर्य आदिवासी वर्ष में एक बार ककसर यात्रा पर पूजा का आयोजन करते हैं। और ये लिगोपन को प्रसन्न, एक देवता का नाम है, लिगोपन को प्रसन्न करने के लिए युवक और युवतियां अपनी साज सज्जा करके संपूर्ण रात नृत्य नृत्य गायन करते हैं, ठीक है। पुरुष कमर में घंटी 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 आते हैं और स्त्रियां सिर पर विभिन्न फूल और मोतियों की मालाएं पहनती हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेंगे गोंडी नृत्य या बस्तर की मुरिया जनजाति का विशेष नृत्य है और इसमें पुरुष प्रधान होता है, बट यहाँ पर स्त्रियां भी भाग ले, ले सकती हैं, कोई मनाही नहीं है, बट ज्यादातर पुरुष के द्वारा ही किया जाता है, ठीक है। और इस नृत्य में कोई भी गायन नहीं होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं गौरी नृत्य, ठीक है। गौरी नहीं, गौरी नृत्य, ठीक है, गौरी नृत्य, ठीक है, गौरी नृत्य, गौरी डांस, यह मड़िया जनजाति का नृत्य है, ठीक है, मड़िया ट्राइब्स, ठीक है। और प्रसिद्ध मानव शास्त्र मानव शास्त्री बेरियर एलिवन ने गैर गैर नृत्य को विश्व का सबसे सुंदर नृत्य के रूप में निरूपित किया है। ये गैर नहीं है, गौरी है, ठीक है, गौरी गौरी नृत्य को विश्व के सबसे सुंदर नृत्य के रूप में निरूपित किया है, ठीक है। इस नृत्य के समय मड़िया युवक सुंदर गवन नामक जंगली पशु और कोड़ियों से सुसज्जित मुकुट अपने सिर पर पहनते हैं, ठीक है। इस कारण इस नृत्य को गावर नृत्य कहा जाता है। इस नृत्य में युवतियां सिर पर पीतल का मुकुट और हाथ में हाथ में लोहे की छड़ रखती हैं, ठीक है।
और जो युवतियाँ होती तीव्र स्वर में गाती हुई नृत्य करती हैं और विभिन्न प्रकार की सुंदर मुद्राएँ बनाती हैं। इस नृत्य में युवतियों को अलग घेरा होता है और युवकों का अलग घेरा होता है, क्योंकि जो ट्राइब्स लोग होते हैं ये काफ़ी जो है करेक्टर को लेकर के सतर्क रहते हैं और एक दूसरे से डिस्टेंस बना करके, मतलब उन काफ़ी परंपराएँ हैं उनकी कि अलग चीज़ों को रखना है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें होती हैं। और देखिए नृत्य के दौरान युवतियां सर्प के समान घेरा बनाकर युवकों को घेरों को पार करती हैं, ठीक है। और मड़िया युवक नृत्य के दौरान बाइसन हार्न की कई भंगिमाएं बनाने की कोशिश करते हैं। यह नृत्य वर्षा काल की अच्छी फसल और सुख संपन्नता को केंद्र में रखकर किया जाता है। संपूर्ण गांव इस समय आमोद मग्न होता है, ठीक है। दोराला नृत्य, दोराला बस्तर में पाई जाने वाली एक जनजाति है, ठीक है, आप नाम याद रख लें। दोराला नृत्य, दोराला जनजाति बस्तर जिले में पाई जाती है, ठीक है। इस जनजाति के नाम पर इस नृत्य का नाम दोराला जनजाति पड़ा है, ठीक है। और विभिन्न पर्व त्योहार, विवाह आदि अवसरों पर इस पारंपरिक नृत्य का आयोजन करती है। विवाह में पेंडुल नृत्य करने की प्रपटी है, ठीक है। अब इन सब का नाम आप डिटेल मत पूछने लगिएगा, ये सब इंस्ट्रूमेंट्स हैं वहाँ के, ठीक है। इस नृत्य में स्त्री व पुरुष दोनों ही भाग लेते हैं। पुरुष पंजे, कुशमा व रुमाल पहनते हैं, जबकि स्त्रियां रह के वट्टा पहनती हैं। इस नृत्य का जो मुख्य वाद्य यंत्र है एक प्रकार का ढोल होता है। It's not a dhol but it's a type of dhol, ठीक है। बस्तर में भद्रा, परजा, धुरवा जनजातियों में भी यह पारंपरिक नृत्य देखने को मिलती है। अन्य ट्राइब्स हैं भद्रा, परजा, धुरवा, ठीक है। नेक्स्ट ट्राइब की बात कर लेंगे तो सरहुल नृत्य, यह उरांव और मुंडा जनजातियों का अनुष्ठानिक नृत्य। अनुष्ठान मतलब होता है पूजा पाठ या फिर ऐसा कुछ नृत्य जो होता है अनुष्ठान, ठीक है। तो सेरेमनी जो आपका रिचुअल्स सेरेमनी होती है उस समय जो नृत्य किया जाता है उरांव और मुंडा जनजातियों के द्वारा। और यह चैत्र मास की पूर्णिमा के दिन साल वृक्ष की पूजा का आयोजन करते हैं और उसके आसपास नृत्य करते हैं, ठीक है। और सरहुल एक सामूहिक नृत्य है, इसमें युवक युवतियां प्रौढ़ सभी अत्यंत उन्नत और उमंग उल्लास के साथ इस नृत्य में भाग लेते हैं। इस नृत्य में पुरुष व पुरुष पीला साफा बांधते हैं, जबकि महिलाएं अपने जूड़े में बंगुले पंख की, बंकुल, बकुला होता है ना, बकुला, बकुले के पंख की लगाती हैं, ठीक है। नृत्य में जो वाद्य यंत्र होता है बल्कि गीतों की लय और तोड़ पर होता है, ठीक है। और इस नृत्य का जो मुख्य वाद्य यंत्र है मंदार और झांझ होता है, ठीक है।
नेक्स्ट बात कर लेंगे कोल दहा नृत्य। यह कोल जनजाति का सामूहिक नृत्य है, इसे कोलही नाच भी कहा जाता है। यह सरगुजा जिले कोल जनजाति में प्रचलित है, ठीक है। इस नृत्य में पुरुष गायक व वादक दोनों की भूमिका में होते हैं और महिलाएं भी इसमें गीत गाती हैं, ठीक है। और इसमें ज़्यादातर सवाल जवाब होते हैं और केंद्र में महिलाओं तथा पुरुषों का दोनों का ढोल वादन होता है, ठीक है। चलिए, और इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट आ जाते हैं दशहरा नृत्य। बैगा जनजाति क्या है, दशहरा त्यौहार नहीं मनाते हैं, किंतु विजयदशमी से प्रारंभ होने के कारण इस नृत्य का नाम दशहरा पड़ा है। बैगा जनजाति दशहरा त्यौहार नहीं मनाते हैं, ये याद रख सकते हैं आप लोग। इस नृत्य को बैगा जनजातियों का आदि नृत्य भी कहा जाता है। यह नृत्य अन्य नृत्यों का द्वार है, ठीक है। The gateway of all dances, other dances, not all dances, other dances, ठीक है। और दशहरा जो होता है नृत्य एक तरह से बैगा जनजातियों में सामाजिक व्यवहार की कलात्मक संपूर्ति है और यह नृत्य शैला नृत्य का एक सरल रूप है, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेंगे अटारी नृत्य या बघेलखंड में भूमिया आदिवासियों का प्रमुख नृत्य है। यह नृत्य वर्तुलाकार होता है, मतलब ठीक है, राउंडेड होता है। यह पुरुष के कंधे पर दो आदमी आरूढ़ हो जाते हैं, एक पुरुष के कंधे पर, ठीक है, और एक व्यक्ति ताली बजाते हुए भीतर बाहर आता जाता रहता है। इसमें वादक पार्श्व में रहते हैं, ठीक है। चलिए दो सेकंड का ब्रेक, वाटर पी के देन आपसे। चलिए नेक्स्ट नृत्य है हुलकी नृत्य। अब इसमें क्या होता है, मुरिया जनजाति द्वारा गाया जाता है, डांस होता है, सॉरी नॉट गाया जाता है, इस डांस पर डांस, ठीक है। सो डांस किया जाता है मुरिया जनजाति द्वारा, मुरिया ट्राइब्स के द्वारा। और इसमें क्या होता है, गीत जो हमारा सिंगिंग होता है, सॉन्ग होता है, उसका भी इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है म्यूजिक का, ठीक है। इस नृत्य में युवक और युवतियां दोनों हिस्सा लेते हैं। इसमें यह गाया जाता है कि राजा रानी कैसे रहते हैं। अन्य गीतों में युवक और युवतियों की शारीरिक संरचना के प्रति सवाल जवाब होते हैं। यह नृत्य किसी समय सीमा से बंधा हुआ नहीं होता है, कभी भी किया जा सकता है, इसका आयोजन किसी भी समय किया जा सकता है, ठीक है। हुलकी नृत्य। नेक्स्ट डांस परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो डंडाल नृत्य यह कोरकू जनजाति में प्रचलित है और इसमें नृत्य के साथ साथ श्रृंगार गीत भी गाए जाते हैं, ठीक है। और ये ज्येष्ठ आषाढ़ की रातों में आयोजित किया जाता है और इस नृत्य में डंडाल में सबसे ज़्यादा वाद्य यंत्रों का प्रयोग होता है, जैसे ढोल, टिमकी, बांसुरी, मृदंग और भी बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिनका प्रयोग इसमें किया जाता है। नेक्स्ट डांस परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो यहाँ पर राई नृत्य, यह बुंदेलखंड का नृत्य किसी ऋतु विशेष या अनुष्ठान से नहीं जुड़ा हुआ है।
इसे ना ही मंची नृत्य के रूप में सीमित किया गया है। यह ग्रा, ग्रामीण क्षेत्रों में बच्चों के जन्म, विवाह आदि अवसरों पर अथवा इच्छित कार्य की पूर्ति होने पर या मनौती पूरी होने पर राई नृत्य का आयोजन किया जाता है। और राई नृत्य के केंद्र में एक नर्तकी होती है जिसे बेड़नी कहते हैं। इसे गति देने का कार्य मृदंग वादक करता है। उल्लेखनीय है कि इस राई के विराम काल में स्वांग सवाल जवाब शैली का आयोजन किया जाता है। ठीक है, जब नृत्य थोड़े टाइम के लिए बंद हो जाता है उस समय क्या होता है, जो वहाँ पर नृतक होते हैं वह सवाल जवाब शैली में भी यहाँ पर नृत्य होता है, जिसमें घटाव में स्थित त्वरित व्यंग्यम एवं सामाजिक जो सामाजिक परेशानियाँ होती हैं और कुरीतियाँ उस पर चोट की जाती है। ठीक है, और बुंदेलखंड की ही तरह बघेलखंड में भी राई नृत्य का प्रचलन है। ठीक है, क्योंकि दोनों क्षेत्रों की राई में बहुत बड़ा अंतर है। ठीक है, अभी अंतर क्या है थोड़ा सुन लीजिए आप लोग। बघेलखंड में राई विशेषकर अहीरों द्वारा किया जाता है, जबकि कहीं-कहीं ब्राह्मण स्त्रियों और पुत्र जन्म के अवसर पर वैश्य स्त्रियों द्वारा भी यह नृत्य किया जाता है। ठीक है, राई नृत्य के गीत श्रृंगार परक होते हैं किसमें, बघेलखंड में। ठीक है, यहाँ तक जो था आपका ये था बघेलखंड वाला। ठीक है, किंतु बुंदेलखंड की तरह यौवन व श्रृंगार का आदम आवेग और तीव्र गति यहाँ देखने को नहीं मिलती है। ठीक है, तो आपका यहाँ तक था डांस। अब बात करेंगे नाट्य की। नाच यह छत्तीसगढ़ का प्रमुख लोक नाट्य है। बस्तर के अतिरिक्त छत्तीसगढ़ के अधिकांश भागों में नाच का आयोजन किया जा सकता है। और नाच का जो उद्गम स्थल था, उद्गम है वो गम्मत से माना जाता है। ठीक है, नाच का गम्मत से माना जाता है। ठीक है, अब इसके बाद क्या इसमें देखिए और इंपॉर्टेंट, मराठा सैनिकों के मनोरंजन का साधन हुआ करता था गम्मत। ठीक है, और इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज वो देख लीजिए, इसमें क्या होता है गम्मत में, आ, गम्मत में काफी सारे लोग होते हैं और जो खुले आसमान के नीचे जो है बैठ करके डांस करते हैं और चीजें डांस का आनंद लेते हैं, जिसमें स्त्री का अभिनय अभिनय भी पुरुष करते हैं। जो स्त्री का जो रोल होता है, जैसे कपिल शर्मा का रारा नाना नानी बना दे रहा और पता नहीं बुआ, हाँ ये सब क्या है, पुरुष हैं, बट क्या करते हैं आपका फीमेल रोल भी करते हैं। तो इस नाच नाचा में भी क्या होता है, जो फीमेल का रोल है वह भी पुरुष ही करते हैं। ठीक है, और जो पुरुष स्त्रियों का अभिनय करता है उसे नाच्या कहा जाता है। ठीक है, जैसे नचनिया कहा जाता है अपने यूपी और बिहार में, तो ऐसे ही नाच्या कहते हैं इसे। ठीक है, इसी से छत्तीसगढ़ की लोक नाट्य का नाम नाचा पड़ा है। नाचा अपने आप में एक संपूर्ण नाट्य विधा है। ठीक है, और इसमें जो है किसी तिथि उथि का कोई इंपॉर्टेंस रोल नहीं होता। विवाह, मड़ई, गणेश उत्सव, किसी भी अवसर पर नाचा किया जा सकता है। और इसमें बहुत कम संसाधनों की आवश्यकता होती है, ठीक है। यह बहुत ज़्यादा डिटेल में हो जाएगा, तो इतना डिटेल बात नहीं करते हैं। अब मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बता देता हूँ लिख करके, आप उसे याद रख सकते हैं, ठीक है। चलिए देखिए, इससे जुड़ी हुई छत्तीसगढ़ की पहली नाचा पार्टी जो थी, जो नाच कराती थी, पहली नाचा पार्टी, मैं लिखने की कोशिश करता हूँ, पहली, पहली, ठीक है, थोड़ा सा इसे साइज फॉन्ट बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। पहली जो नाचा पार्टी थी उसका नाम था रेवाली, रेवाली, ठीक है, रेवाली नाचा पार्टी, नाचा पार्टी, ये पहली रेवाली नाचा पार्टी थी जिसका गठन कब किया गया था? 1928 में, ठीक है। आप सब इसे जरूर याद रख लें, ईयर, ठीक है। पहली जो नाचा पार्टी थी रेवाली नाचा पार्टी 1928 ईस्वी में इसका गठन किया गया था। और इस नृत्य जो है से संबंधित कुछ कलाकारों का नाम भी आप लोगों को बता देता हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, आप लोग इसे जरूर याद रख सकते हैं। तो लिखने की कोशिश भी करते हैं। देखिए, दुलार सिंह जिसका नाम था मंदराजी, ठीक है, दाऊ, पूरा नाम लिख देता हूँ, दाऊ, इनका नाम था दाऊ दुलार, दाऊ दुलार सिंह, दाऊ दुलार सिंह यह संस्थापक थे नाचा नृत्य के। 1928 में जो पार्टी गठित हुई थी रेवची नाचा, उसके संस्थापक थे। वह लालू राम, अन्य नाम है जो अन्य नाम, ये तो संस्थापक हो गए, अन्य नामों की भी बात कर लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। अन्य जो नाम इंपॉर्टेंट है, लल्लू राम, लल्लू राम नाचा नृत्य के जो अन्य प्रसिद्ध नर्तक हैं, मदन लाल, मदन लाल ये भी प्रसिद्ध नर्तक हैं। उसके बाद बात कर लेंगे तो इसमें आपका मदन लाल ये निषाद हैं, ठीक है, इनका पूरा नाम लिख देता हूँ, क्या पता पूरा नाम पूछ दे, तो मदन लाल निषाद हैं, ठीक है। इसके बाद हैं प्रभु राम यादव, प्रभु राम यादव, ठीक है, प्रभु राम यादव। और एक और हैं जराठ, जराठ नाथ, जराठ नाथ, निर्मलक, ठीक है, निर्मलक। नाथ भी कहीं कहीं देखने को मिलता है और यह इनका नाम जो है नाथ भी देखने को मिलता है, ठीक है, ये नाथ, ठीक है। तो जरात, जराठ, जराठ ये ठा है, जराठ नाथ, निर्मलक, ठीक है, प्रभु राम यादव, लल्लू राम, मदन लाल, ये सब अन्य जो श्रेष्ठ कलाकार हैं इस नृत्य के, ठीक है। राइटिंग में ध्यान दीजिएगा क्योंकि हाथ से लिख रहे हैं इसमें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट नृत्य हो जाएगी भतारा नाट, ठीक है। भतारा जो नाट है यह क्या होता है, बस्तर जिले में उड़ीसा से आया है, ठीक है, बस्तर जिला में उड़ीसा से आया, इसीलिए कुछ इसलिए उड़िया नाट भी कहते हैं इसका नाम, ठीक है। कहीं कहीं से उड़िया नाट भी कर कहते हैं, इसीलिए क्या है इस पे उड़िया का प्रभाव जो है बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और बस्तर के राजा नेज नेज जगन्नाथ पुरी की यात्रा की वापसी के बाद वहाँ के नृत्य नाटक संकीर्तन को अपनी प्रजा के बीच प्रचलित करवाए थे, इसीलिए क्या होता है इसमें और भी इसमें क्या क्या विशेषता है, भतरा नाट्य के मुखौटे व वेशभूषा जगन्नाथपुरी से मंगवाए जाते हैं, ठीक है, ठीक है। और इसमें क्या होता है, देखिए मेनली क्या होता है, नार की बोली भतरी होती है, जैसे नाट की कथा वस्तु पौराणिक प्रसंग होती है, ठीक है। इसमें अभिनवबद्ध, अभिमन्युवध, ठीक है, अभिमन्युवध, जरासंधवध, कीचकवध, हिरण्यकश्यप वध, रावण वध, दुर्योधन वध और लक्ष्मी पुराण नाट, लंका दहन, कंस वध, ये सब जो है भतरा नाट के जो है पार्ट हैं, ठीक है। इन्हें इन इन प्रसंगों में किया जाता है। और जो भतरा नाट है इसका मंचन जो होता है खुले आसमान के नीचे होता है और सभी रंगकर्मी जो इसमें पुरुष होते हैं, यह मतलब मुख्यतः जो है पुरुषों के द्वारा ही किया जा सकता है, ठीक है। इसमें, ठीक है, इसमें कुछ लिखा होगा कहीं ना कहीं, ठीक है। इसमें देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है रामायण वगैरह, ये सब मैंने बता दिया, ठीक है। यह मूलतः पुरुषों के द्वारा किया जा सकता है, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ पुरुष, ठीक है। भतरा नृत्य जो मुख्यतः पुरुषों के द्वारा ही किया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट नाट की बात करेंगे तो पंडवानी, ठीक है। पंडवानी जो है महाकाव्य महाभारत के पांडवों की कथा को छत्तीसगढ़ी लोक रूप है, ठीक है। पंडवानी में किस्सा गोई, संगीत और अभिनय की सबकी अद्भुत समग्रता देखने को मिलती है, ठीक है। और इस लोक नाट्य का मूल आधार जो होता है पराधान और देवरों की पंडवानी गायकी, महाभारत की कथा, सबल सिंह चौहान की दोहा चौपाई। पंडवानी में परिष्कृत साहित्यिक दखल ना होकर लोकवाणी होती है, ठीक है।
ये सब इसमें इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसे पढ़ लीजिएगा। जो पैड ग्रुप वाले हैं मैं उन्हें आपको पीडीएफ दे, दे दूंगा, आप उसे पढ़ लेंगे। आपको लोगों के लिए इतना सारा डिटेल लिखवा देता हूँ। रहल, ठीक है, रहर एक अन्य लोक नाट्य है। रहर छत्तीसगढ़ का प्रमुख लोक नाट्य है। यह अनुष्ठानिक नाट्य विधा है और ग्रामीण अंचलों में दहा, भक्ति और मनोरंजन के सम्मिलित भाव से आयोजित किया जाता है। रास का शाब्दिक अर्थ है रास या रासलीला, ठीक है। चलिए, ये भी इंपॉर्टेंट उतना नहीं, इसलिए मैं स्किप कर रहा हूँ। उसके बाद आता है माओ पाटा, ठीक है, माओ पाटा इंपॉर्टेंट नृत्य है, तो आप इसे देख लें। यह मुड़िया जनजाति में प्रचलित एक लोक नाट्य है, मुड़िया, ठीक है, ठीक है। और इसमें कुछ इंपॉर्टेंट तो ये सब चीज़ें आप लोग पढ़ लीजिएगा, अनुष्ठानिक है ये। माओपाट, माओपाटा इसी की संजीव अभिव्यक्ति है, ठीक है। बाइसन गौर के सामूहिक आखेटन पर आधारित इसका नृत्य वाटिका है। एक्चुअली बाइसन एक जंगली भैंसे का रूप होता है, उसके शिकार के ये मंचन किया जाता है, ठीक है। आप इतना ही रख-, याद रखें कि जो बाइसन होता है उसका जो सामूहिक आखेटन प्राचीन काल में जैसा इतिहास में पढ़ते हैं ना आखेटन, तो उस समय का नृत्य वगैरह है तो उसे किया जाता है। इसमें क्या होता है, धनुष बाण, घेरने कला, कुल्हाड़ी आक्रमण, ये सब इसमें नृत्य का ही पार्ट होता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं रई, ठीक है। रई का बात मैंने कर दिया था डांस परफॉर्मेंस, इसलिए यहाँ पर इतना बात नहीं इस पे करते हैं। जो मेंबर्स हैं वो इसे पढ़ लेंगे अलग से। दही कांदो छत्तीसगढ़ के मैदानी क्षेत्रों के आदिवासी कृष्ण, कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर दही कांदो नामक नृत्य का प्रदर्शन किया जाता है, परफॉर्मेंस किया जाता है, और यह कर्मा और रास का मिला जुला रूप है, ठीक है। और एक कदम्ब या किसी वृक्ष के नीचे राधा रानी की मूर्ति स्थापित कर इसके चारों ओर नृत्य करते हुए कृष्ण लीला का अभिनय किया जाता है, ठीक है। और कृष्ण के सखा मन सुखा का पात्र इसमें विदूषक का होता है, वही दही से भरा मटका फोड़ता है, मनसुखा, ठीक है। गम्मत नृत्य, ठीक है, आप लोग इसे थोड़ा ध्यान से सुन लें, ठीक है। देखिए गम्मत कुछ लोग इसे राहत में प्रदर्शित होने वाले प्रसन्न को गम्मत कहते हैं, जबकि सामान्यतः गम्मत का आयोजन अलग से किया जाता है, ठीक है। देखिए गम्मत का आयोजन अलग से किया जाता है, ठीक है। और गम्मत मंच का भी वर्गाकार होता है। इसके किनारे वादक बैठकर साज बजाते हैं और नर्तक नृत्य करते हैं। गम्मत सामान्यतः कृष्ण की लीला का ही आख्यान होता है और बीच बीच में प्रहसन का आयोजन किया जाता है। गम्मत एक या एक से अधिनों, अधिक दिनों तक आयोजित हो सकता है, जैसे आपके यहाँ रास लीला का आयोजन किया जाता है, पर यह अनुष्ठान नहीं है और ना ही इसके लिए किसी मंच की आवश्यकता होती है, ठीक है।
ना इसके लिए मंच की कोई प्रमाणिक विधि है, किंतु यह विशुद्ध रूप से भक्ति भाव से संपूर्ण, ठीक है, लोक रंजन की नाट्य विधा है, ठीक है। कहीं कहीं नाच को ही गम्मत कहा जाता है, ठीक, नाचा को, ठीक है। मैंने बताया था जो नाचा है उसमें गम्मत का प्रभाव है, बट कई सारे लोग आपको यूट्यूब वगैरह भी देखने को मिल जाएगा कि नाचा को ही गम्मत बोलते हैं, बट बच्चों ये दोनों विधाएँ अलग अलग हैं, ठीक है, गम्मत और नाचा, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेंगे, नेक्स्ट बात करेंगे जो डांस परफॉर्मेंस है, खम्ब स्वांग। खम्ब स्वांग का क्या अर्थ होता है? खंबे के चारों तरफ जो है किया जाने वाला प्रहसन, ठीक है। और खम्ब यानी मेघनाथ खम्ब, ठीक है। और इस ये एक अनुष्ठानिक है, इसमें अनुष्ठान का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है। और किंवदंती की रावण पुत्र मेघनाथ ने कोरकुओं को एक बार विपत्ति से बचाया था, उसी की स्मृति में यह आयोजन किया जाता है। यह एक किंवदंती है, मतलब आपका मिथ है कि रावण का जो पुत्र था मेघनाथ, ठीक है, उसने जो है कोरकुओं को विपत्ति से बचाया था, ठीक है। प्रत्येक कोरकू गांव में एक मेघनाथ खाम में होता है, ठीक है। आप लोग इतना याद रखें और इसमें इंपॉर्टेंट कुछ तो दिखना रहा है। चलिए इसके बाद अब इंपॉर्टेंट जो है ये देख लीजिए, कुछ चीज़ें हैं, आप इसे याद कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है, आप इसे देख सकते हैं। ददरिया गीतों को छत्तीसगढ़ की लोक गीत का राजा कहा जाता है, ठीक है। किसे? ददरिया, ठीक है। ददरिया गीतों को छत्तीसगढ़ लोकगीत का राजा कहा जा सकता है। फिर चेतपरवा जो है और चेतपरवा और धनकुल बस्तर क्षेत्र का लोकगीत है। रेंजा गीत बस्तर के आदिवासी बहुल क्षेत्र का लोकगीत है। नेक्स्ट बात करेंगे इसमें तो रेला गीत मुरिया जनजाति का लोकगीत है। लौरा गीत, लौरा गीत माँ दुर्गा की स्तुति में गाया जाने वाला लोकगीत है जो नवरात्र के समय गाया जाता है। नेक्स्ट गीत हो जाएगा आपका बार नृत्य गीत, यह कंवर जनजाति का लोक नृत्य है। भी बिलमा जो है बैगा जनजाति का मिलन नृत्य है, मीटिंग का नृत्य है, ठीक है। रीना नृत्य गीत है, रीना नृत्य गीत गोंड व बैगा दोनों के द्वारा दीपावली के समय किया जाता है। फिर उसके बाद आ जा पंडवानी नृत्य, यह छत्तीसगढ़ का वीर लोक नृत्य गीत है जिसे लोक बैले भी कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा आपका गोंडो नृत्य गीत और यह गोंड जनजाति का बीज बोते समय नृत्य गीत है। उसके बाद आ जाएगा गौर नृत्य या बाइसन मार्च मड़िया जनजाति का नृत्य गीत है। उसके बाद आ जाएगा गोंडी नृत्य, गोंडी डांस, यह गोंड युवाओं का खेल नृत्य है, गेम के समय सब इसे परफॉर्मेंस करते हैं। और नोचो नृत्य जो होता है यह गोंडो का नृत्य है, नोचो भी, नोचो नहीं सॉरी गोचो, गोंचो, ठीक है, गोंचो नृत्य, ठीक है। गोंचो नृत्य जो है आपका गोंडो का नृत्य है। मड़ई जो है, मड़ई रावत जाति का नृत्य है, ठीक है। हरीश रावत उत्तराखंड के मुख्यमंत्री, उनकी जाति का नृत्य है। रास नृत्य, रास नृत्य भी होली के समय का नृत्य गीत है, ठीक है, ठीक है, ये हो गया आपका रास नृत्य, ठीक है। उसके बाद आएगा सिंह मड़िया नृत्य या बस्तर के जनपद के बनैला भूभाग में मड़िया आदिवासियों का नृत्य है बनैले, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेंगे रौला नृत्य या मंडलाकार लोक नृत्य है सैला का एक, ठीक है। मयूर की पंखी की कल्लगी, कौड़ी की बाजूबंद और कम पट्टे, कम पट्टे युवकों के दल सेना का प्रारंभ गुरु एवं प्रभु की वंदना से करते हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा नेक्स्ट आ जाएगा छेरता, नेक्स्ट आ जाएगा जवरा गीत, आप लोग पढ़ लीजिएगा इसे पॉज करके। माता सेवा गीत, चेचक को माता माना जाता है और इसकी शांति के लिए माता सेवा गीत गाया जाता है। बांस गीत राउत जाति का एक प्रमुख नृत्य है। उसके बाद आ जाए देवर गीत, यह घुघरू युक्त जो है चिकारा के साथ गाया जाने वाला गीत है। बड़ौनी गीत यह विवाह के समय हँसी मजाक करने के लिए गाया जाने वाला गीत है। नागमत नृत्य, नागमत गीत है, यह यह क्या है, जो नागदेव के गुणगान व नागवंश से नाग नागदंश नागवंश नागदंश से सुरक्षा की प्रार्थना में गाया जाने वाला गीत है, जो नाग पंचमी के अवसर पर गाया जाता है, नागमत गीत इसे बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाए दहकी नृत्य, दहकी गीत, ठीक है। जो दहकी गीत है वह होली के अवसर पर अश्लीलतापूर्ण परिहास में गाया जाने वाला लोक गीत है, ठीक है। चलिए, इस वीडियो से भी आपको क्वेश्चन परीक्षा में जरूर देखने को मिलेगा, तो इस वीडियो को आप एक दो बार जरूर देख लें, क्योंकि एक बार में चीज़ें आपको मेमोराइज नहीं हो जाएंगी, बट आप देख जरूर लें, ठीक है। उसके बाद इम्पॉर्टेंट है कुछ चीज़ें आपके लिए मैं करता हूँ यहाँ पर, इसे आप ब्लैंक कर दीजिए थोड़े टाइम के लिए, ठीक है। पेज एक्स्ट्रा मैं नहीं लिया हूँ तो मैं स्किप कर देता हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। आप दो सेकंड आप बने रहें वीडियो पे, ठीक है। आप लोग जो भी बच्चे अभी तक कोर्स नहीं लिए, कोर्स को परचेज कर लें, ठीक है। और आप लोगों के लिए दो सौ रुपये ही कोर्स करके फीस कर दिया हूँ, उसका ये नहीं फीस। और जो बच्चों के पास फीस नहीं है वो आप मुझे व्हाट्सएप कर दें, मैं आपकी फ़ीस बिना फीस का भी आपको टेस्ट प्रोवाइड कर दूंगा, यदि कोई आर्थिक रूप से असक्षम है तो, ठीक है। बट आपको परीक्षा देना हो तो, ठीक है, सिर्फ टाइम पास करने के लिए आप मैसेज ना करें, ठीक है। और बहुत सारे लोग ऑलरेडी जो पैड ग्रुप में भी ऐसे हैं जिन्होंने के पास फीस नहीं है, तो ये सभी के लिए, ठीक है। चलिए वो तो कैंसिल हो गया। आ, तो ठीक है, कोई बात नहीं है, फिलहाल मुझे यहाँ जो लिखना था उसे मैं यहीं पर लिख देता हूँ, कोई बात नहीं है, है ना। तो चलिए यहाँ पर मुझे जो मेंशन करना था संगीत वाला, थोड़ा सा मैंने कहा बता देते हैं आप लोगों को, क्योंकि संगीत हो गया, नृत्य हो गया, तो सिनेमा की भी बात कर लेते हैं, ठीक है। देखिए छत्तीसगढ़ी बोली में जो पहली फिल्म बनी थी छत्तीसगढ़ी में, ठीक है, छत्तीसगढ़ी को मैं सीजी लिख देता हूँ। जो छत्तीसगढ़ी यहाँ पर से बेहतर होगा नीचे वाले पे लिखना, ठीक है, हाँ नीचे वाले पे लिख देता हूँ, हाँ ये रहा ना पेज मिल गया, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख दीजिए जो छत्तीसगढ़ी का जो पहला फिल्म बनी थी, ठीक है, पहली फिल्म बनाने का जो प्रयास किया गया था फिल्म, वह थी वर्ष उन्नीस में किया गया था, ठीक है। उन्नीस में पहली छत्तीसगढ़ी फिल्म बनाने का प्रयास किया गया था, पहली छत्तीसगढ़ी फिल्म बनाने का प्रयास किया गया था। और जो प्रथम फिल्म थी, प्रथम फिल्म थी, फिल्म का नाम क्या है? प्रथम फिल्म का जो नाम था वह नाम था कही कही देवे, कही देवे संदेश, कही देवे संदेश, ठीक है। यह छत्तीसगढ़ की पहली फिल्म का नाम है कही देवे संदेश, ठीक है। और इसके जो निर्माता थे मनु नायक, अब लिखा नहीं है तो आप लोग ध्यान रखिए, इसके निर्माता थे कही देवे संदेश के जो निर्माता थे वह थे मनु निर्माता, ठीक है, निर्माता जो निर्माता थे वह थे इसके मनु नायक, मनु नायक, ठीक है, मनु नायक, ठीक है। और इसका गीतकार जो थे, गीतकार, गीतकार जो थे इसके गीतकार हैं मलय, इसके गीतकार जो थे आपके हेमंत नायडू थे, हेमंत नायडू, हेमंत नायडू। और इसके जो संगीतकार थे, संगीतकार, इसके संगीतकार, संगीतकार, संगीतकार इसके थे इसके मलय चक्रवर्ती, मलय चक्रवर्ती, चक्रवर्ती, ठीक है, मलय चक्रवर्ती। तो आप इनका भी नाम याद रख सकते हैं। अब उसके बाद जो द्वितीय फिल्म थी छत्तीसगढ़ की, जो द्वितीय फिल्म थी घर द्वार थी, घर द्वार, ये छत्तीसगढ़ की द्वितीय फिल्म थी, सेकंड फिल्म, सेकंड फिल्म, ठीक है, सेकंड फिल्म है, मूवी लिख दीजिए यहाँ पर, मूवी, ठीक है, घर द्वार, ठीक है, नेक्स्ट आपका आ जाएगा घर द्वार, और इसका निर्माण हुआ था 1969 में। और इसके बाद अभी काफ़ी सारी चीज़ें जैसे कि हरेली, ठीक है, हरेली क्या है मैं बताता हूँ, हरेली, ठीक है, वह लोरिक, लोरिक चंदा, लोरिक चंदा, हरिक और लोरिक चंदा का छत्तीसगढ़ टेली फिल्म का निर्माण दिल्ली दूरदर्शन द्वारा किया गया था। ठीक है, दिल्ली दूरदर्शन द्वारा किया गया था। रिपीट कर देता हूँ, हरेली व लोरिक चंदा जो छत्तीसगढ़ के टेली फिल्म का निर्माण दिल्ली दूरदर्शन द्वारा किया गया था। कभी कभार परीक्षा में पूछा जा सकता है, तो आप इसे भी याद रख लें। ठीक है, इस लेक्चर में बस इतना ही। कल बात होगी छत्तीसगढ़ के पर्व, उसके बाद नेक्स्ट छत्तीसगढ़ के प्रमुख व्यक्तियों की बात करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट क्लास में स्थानीय शासन और पंचायती राज व्यवस्था बात करेंगे। ठीक है, आप लोग टेस्ट अभी थोड़े टाइम में मिल जाएगा, आप लोग टेस्ट दें और जो बच्चे अभी तक जुड़े नहीं वो जुड़ जाएं। ठीक है, आप लोग वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। एक सेकेंड और बात कर लेता हूँ, याद आ गई। कुछ बच्चे मेरे से कह रहे हैं सर एडमिट कार्ड कब तक आएगा? बच्चों एडमिट कार्ड की जो स्थिति है 25 तारीख शाम तक या 26 तारीख तक पता चल जाएगी। एग्जाम में भी पोस्टपोन होने की संभावना कुछ इंटरनल सोर्सेज से मुझे मिल रही है, तो माइट भी पॉसिबिलिटी है कि एग्जाम थोड़े टाइम के लिए पोस्टपोन हो जाए, बट जिसकी पॉसिबिलिटी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है, आप उस संबंध में मुझसे कमेंट ना करें कि आप किस बिहाफ पे कह रहे हैं। मैं कह रहा हूँ एग्जाम टाइम से हो जाए तो बेहतर ही है, बट उसका रीज़न है कि कई सारी जगह से ट्रेन की सुविधा नहीं मिल पा रही है। ठीक है, होटल्स हैं नहीं है जहाँ सेंटर पड़ेगा, अभी कोई चीज़ फिक्स नहीं हो पा रही है, एडमिट कार्ड आया नहीं है, तो ऐसे में पॉसिबिलिटी है कि आप लोगों का एग्जाम को थोड़ा और समय मिल सकता है। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का धन्यवाद। घर में सुरक्षित रहें। Thank you so much.